JAI HIND दोस्तों, आज मैं एक और बड़ा इंपॉर्टेंट रूल बताने जा रहा हूं। ये रूल है, आप समझिए थोड़ा, hospital, temple, school, college, prison, क्या इनके साथ में हम कोई आर्टिकल यूज करते हैं? I am going to school या I am going to the school, क्या होगा? I am going to hospital, I am going to the hospital. नहीं समझ में आ रहा, कंफ्यूजन। चलिए मैं बात करता हूं, ध्यान दीजिएगा कि अगर मैं बात बोलूं hospital, temple, school, college, prison, और भी वर्ड्स हैं, जेल हो गया, इसमें कोर्ट हो गया, इन जगहों का एक पर्पस ऑफ विजिट होता है, मतलब जाने का उद्देश्य होता है। हॉस्पिटल हम किस लिए जाते हैं? अगर बीमार हो तो ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं। स्कूल किस लिए जाते हैं? पढ़ाई के लिए जाते हैं। टेम्पल किसके लिए जाते हैं? प्रेयर के लिए जाते हैं। कोर्ट किसके लिए जाते हैं? एक जजमेंट के लिए जाते हैं। प्रिजन किसके लिए जाते हैं? पनिशमेंट के लिए जाते हैं। तो ये जो प्लेसेस हैं इनका एक पर्पस ऑफ विजिट होता है, जाने का एक उद्देश्य होता है। तो समझिए कि अगर आप एक जगह जा रहे हैं और आपका जाने का उद्देश्य बिल्कुल वही है जिसके लिए एक जगह बना हुआ है, उस कंडीशन में कभी भी आर्टिकल द नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं बोलूं I am going to hospital, इससे साफ सिद्ध होता है कि भाई मैं हॉस्पिटल जा रहा हूं। क्यों जा रहा हूं? क्योंकि मैं बीमार हूं इसलिए जा रहा हूं। तो क्योंकि मैंने कोई उद्देश्य नहीं बताया तो पता ही है हॉस्पिटल जो है वो बीमारी के लिए है। लेकिन अगर मैं यही बोलता हूं I am going to hospital to meet my friend, अब ध्यान दीजिए, क्या हॉस्पिटल किसी से मिलने के लिए जाते हैं? नहीं जाते हैं। तो अब जाने का जो उद्देश्य है वो हॉस्पिटल के मुख्य उद्देश्य से अलग है। इस कंडीशन में हॉस्पिटल के साथ आर्टिकल द आएगा। जैसे बोलूंगा I am going to the hospital to meet my friend, जैसे है he has gone to the hospital to visit a friend where he is employed. अब देखिए, अब ये हॉस्पिटल किसके लिए गया? अपने दोस्त से मिल गया जो कि वहां पे नौकरी करता है, तो इसलिए अब जाने का उद्देश्य अलग है, इसलिए यहाँ पे आर्टिकल द आया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो जानकारी है आपको बहुत काम आएगी, आपके इंग्लिश ग्रामर को इंप्रूव करेगी, जिससे कि आप कोई भी कॉम्पिटिटिव में आपको कोई भी परेशानी महसूस नहीं होगी। तो ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल Defence Sarathi को सब्सक्राइब करें। और हाँ, साथ ही बताना चाहूंगा कि Unacademy एक बड़ा अच्छा ऑफर आया लेके आया है, ये उन एस्पिरेंट्स के लिए जो NDA की तैयारी कर रहे हैं, NDA 2023 को टारगेट कर रहे हैं। अब ये ऑफर क्या चीज है कि अगर आप Unacademy 31 तारीख से पहले सब्सक्राइब करते हो, मतलब 31 अगस्त से पहले आप अगर सब्सक्राइब करते हो तो Unacademy का जो भी सब्सक्रिप्शन है, चाहे वो 6 महीने का हो, 1 साल का हो, 2 साल का हो, प्लस हो या आइकॉनिक हो, आपको उस पर 20% डिस्काउंट मिलेगा। 20%, जी हाँ, सब्सक्रिप्शन की जो भी कॉस्ट है वो 20% है। तो यहाँ पे देख लीजिए आपका जो सब्सक्रिप्शन फीस है और आफ्टर 20% डिस्काउंट आपकी फीस क्या बनती है। लेकिन हाँ, ये डिस्काउंट तब मिलेगा जब आप जो सब्सक्रिप्शन लेने के टाइम पे जो रेफरल कोड यूज करेंगे, वहां पे रेफरल कोड यूज करेंगे DEFS10। कौन सा रेफरल कोड?
D E F S ten या ANISH.PATHAK, जब भी आप कोड को अप्लाई करेंगे तो अपने आप को 20% डिस्काउंट आपको शो करेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपने, अगर NDA की तैयारी आपकी अच्छी चल रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि उसको एक और नया रूप देने के लिए या इंडिया के टॉप educator से पढ़ने का मौका, तो आज ही आप Unacademy को सब्सक्राइब कीजिए। JAI HIND।